कॉंग्रोस विधायक हरदीव सिंग डंग ने सदन में अपनी सरकार के ही मंत्री को खेर दिया है विधायक डंग ने सदन में सवालोचाय की स्वास मंत्री से मांगे गई जानकारी गलत दी गई है जिसका मेरे पास प्रमान मौझूद है उनका कहना है कि डॉक्टर जोहरी सरकारी डॉक्टर है और वे सवासरा में अपने घर पर नीजी अस्पताल चला रहे हैं जिस पर विधान सवाध्यक्ष ने सवास मंत्री तुलसी सिलावट को ततकाल मामले की जाच कराने और दो घंटे में रिपोर्ट पतल पर रखने के आदिश दिये विधायक हर्दीप सिंग डंग से बात की हमारे समवदाता आमिर खान ने सरकारी डॉक्टर डॉक्टर जोहरी दौरा नीजी घर में नीजी अस्पताल खोलने का एक मामला सदन में उठा है और यह उठाया है हर्दीप सिंग डंग विधायक रहे पूरा मामला कहता है आरोब भी लगाया है कि जो मंतरी के अधिकारी हैं जो अधिकारी उन्होंने जो रिपोर्ट पेश किया आपके सामने आपका जो सवाल का जवाब था वो भी ठीक नहीं था आपने जाच की मांग क कहीं बार एक सरे मशीने खराब कर दी गई और सरकारी जो करम चारी हैं होस्पिटल के वो उनके घर पे जाकर काम करते हैं और आज जो मरीज स्वांतरा में प्रेशान है और इसके करण महाँ पर अजेपूर में एक राधा भाई जो पूरू में उसकी मृत्य हो चुकी है रा मानता हूं कि अगर यह सत्य की जांच होगी तो सामने सबके हकिकत सामने आएगी और मेरा तो मानना है कि उस डाक्टर को तो लिलमभीत किया जाए पंड जिसने गलत उत्तर दिया है उसको भी लिलमभीत किया जाए आपने आरोप लगाया था कि कलेक्टर से चापामार कारव इस्पिकर मोदे जो अज्यक्ष मोदे बोले हैं तो मैं मानता हूं कि दो गंटे में रिपोर्ट अनिवारी रुख से आई जिन्होंने सदन में मुद्दा उठाया कि सरकारी डॉक्टर घर में नीजी अस्पदाल चला रहा है अब उसकी जो जाच रिपोर्ट है वो आसन दीने दो घंटे में पडल पर मांगिये वोपाल से केमरेमेंट नाराएं के साथ आमिर कान आई इंडिटॉन्ट